इस वीडियो में हम देखेंगे Reasoning का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसे हम Inequalitiy के नाम से जानते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। हेलो, मेरा नाम है चंद्रहास, Study Smart में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, Inequalitiy Reasoning का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है और हमारे बैंक के एग्जाम में Inequalitiy से कम से कम पाँच नंबर के क्वेश्चंस आते ही हैं, वो किसी भी फॉर्म में हो सकते हैं। तो ये हमारे लिए समझना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसमें बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूज़न होती है, लेकिन अगर आप मेरे बताए गए मेथड को फॉलो करेंगे, थ्योरी को फॉलो करेंगे, तो आप Inequalitiy से रिलेटेड सारे क्वेश्चन विद इन टू मिनट कर लेंगे। मतलब आप दो मिनट में कम से कम पाँच नंबर तो आसानी से पा ही सकते हैं बिना कोई गलती किए हुए। तो आज मैं यहाँ पे लेके आऊँ आपके लिए पार्ट वन। इस वीडियो में Inequalitiy से रिलेटेड जो थ्योरी होती है और किस अप्रोच का हम यूज करेंगे वो मैं आपको बताऊंगा। उसके बाद मैं आपको कुछ एग्जांपल्स भी सॉल्व करके दिखाऊंगा कैसे आपको सॉल्व करना है। ये पार्ट बाकी सारे पार्टों की तुलना में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि इसमें हम क्या देखेंगे, थ्योरी पार्ट को। थ्योरी ही हमारे लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, वही हमारा क्या होता है, बेस होता है। तो इसे आप जरूर देखिए, तभी आप आगे के सारे क्वेश्चंस को आसानी से कर पाएंगे। तो चलिए देखते हैं Inequalitiy में। तो हम सबसे पहले बात कर लेते हैं Inequalitiy में यूज होने वाले साइंस का, कौन से साइन यूज होते हैं और इसका मतलब क्या होता है। तो देखिए, Inequalitiy के पार्ट में टोटल पांच तरह के साइंस का यूज किया जाता है। साइन कह लूं या सिंबल कह लूं मैं, वो कौन कौन से होते हैं। एक तो होता है आपका कुछ इस तरह दिखता है, इसे हम कहते हैं क्या, ग्रेटर देन। दूसरा साइन आपका इसका ठीक उल्टा होता है जिसे हम क्या कहते हैं, लेस देन। एक होता है ग्रेटर देन और इसके साथ एक और होता है ग्रेटर देन इक्वल टू कहते हैं इसे। चौथा साइन होता है हमारा लेस देन और इक्वल टू, और जो पांचवा साइन होता है उसे हम जानते हैं इक्वल के नाम से। ठीक है, तो यही पांच साइन होते हैं पूरे Inequalitiy में यूज हो रहे हैं। अब इन्हीं पांचों साइंस का हमको उपयोग समझना है और कैसे हम इन्हें प्रयोग करेंगे ये हम देखेंगे। तो चलिए सबसे पहले मैं बात कर लेता हूं इन साइंस के बारे में और कैसे हम इन्हें आगे ड्रॉ करेंगे, कैसे इनसे हम कंक्लूजन्स निकालेंगे। तो मैं एक साइन लेता हूं आपके लिए ग्रेटर देन का, मैं इसे कुछ इस तरह बना सकता हूं। जी हाँ, तो ये क्या हो गया आपका ग्रेटर देन। अब देखिए इसमें आपको समझना क्या है, आपको इसे अगर मैं कहूं कि ग्रेटर देन के साइन को आप क्या समझें, एक तरह का आप समझ लीजिए ये वन वे डोर है। ओके, क्या है, ये वन वे डोर है। वन वे डोर का मतलब क्या हुआ कि आप एक ही तरफ से अंदर जा सकते हैं, दूसरी तरफ से आप अंदर नहीं आ सकते हैं। तो किधर से आप अंदर जा सकते हैं, जिधर इसका मुंह आपको क्या दिख रहा है, खुला हुआ। तो आप इस तरफ से अंदर जा सकते हैं, लेकिन इधर से आपकी एंट्री नहीं होगी। तो एक ही तरीका है इधर जाने का, वो है क्या, इस तरफ से इधर इसका मुंह खुला हुआ है, इधर से आप अंदर जा सकते हैं। ओके, तो आपको कहीं भी अगर ये साइन मिल जाता है उल्टा, तो इसका मतलब क्या हुआ, आप इधर से अंदर नहीं जा सकते हैं, आपको वहीं पे रुक जाना होगा। अब यहाँ पे एक साइन आपको और मिलता है कुछ इसी तरह का, बस उसमें क्या होता है, ग्रेटर देन इक्वल की बात करूं अगर मैं, तो ये क्या है, ये भी आपका डोर ही है, ये इसका भी काम यही है सेम, कि आप इधर से ही अंदर जा सकते हैं, दूसरी तरफ से अंदर नहीं जा सकते हैं। लेकिन इसके साथ क्या है, आप इसे ऐसे समझ सकते हैं कि ये क्या है, ये टाइप वन है किसी डोर का और ये क्या है, टाइप टू। ठीक है, ये क्या है, इसी का एक्सटेंशन है जो ये बना हुआ है। ठीक है, बाकी सारी चीजें इसके साथ सेम ही है, बस इसके साथ एक इक्वल और जुड़ा हुआ है। सेम इसके जो रिवर्स वाले केसेस हैं, जैसे लेस देन की बात करूं या लेस देन इक्वल टू की, सेम वही काम इनमें भी है, बस आपको ये देखना है इनका मुंह किधर से खुला हुआ है। ओके, एक मैं साइन और बात करूं क्या, जिसे हम कहते हैं इक्वल, तो इक्वल का मतलब क्या हो गया, तो इक्वल को आप समझिएगा कि यहाँ कोई दरवाजा ही नहीं है। तो जब कोई दरवाजा नहीं हुआ तो चाहे आप इधर से एंट्री करें चाहे इधर से एंट्री करें, दोनों बात क्या होती है, बराबर ही होती है। यहाँ पे आप समझिए कोई दरवाजा ही नहीं है। तो ये तो था आपका क्या, पहले साइंस के बारे में हम कैसे मूव करेंगे, डायरेक्शंस क्या होगी ये। अब इतना अगर आप समझ गए हैं तो मैं आपके सामने एक सैंपल एग्जांपल अगर लिखूं, चलिए जैसे मैं लिखता हूं एक, केवल आपके समझने के लिए सिंपल सा example, A is greater than B greater than equal to C less than D equals E less than F. ये ऐसे सैंपल मैंने लिखा हुआ है और यहाँ पे आपको कई सारे कंक्लूजन्स लिखे रहे हैं, जैसे A is greater than C greater than equal to C, और देखिए क्या कंक्लूजन हम बना सकते हैं, A is greater than D और fourth C is less than F। चलिए दिखाता हूं आपको कैसे सॉल्व करना है। तो पहला कंक्लूजन मैं लेता हूं A is greater than C और देखते हैं ये ट्रू होता है कि नहीं होता है, मतलब यहाँ पे जो बात लिखी गई है वो सही है कि नहीं है। तो देखते हैं कैसे करेंगे। अब देखिए ये जो इसका मुंह है जिधर से रहेगा हमको उसी लेटर से स्टार्ट करना है चलना, मतलब स्टार्ट हम वहीं से करेंगे जिधर इसका मुंह रहेगा। तो ए से हम स्टार्ट करते हैं, तो ये देखिए हमको ओपन डोर मिला, हम यहाँ से एंट्री कर सकते हैं। जी हाँ, दूसरी तरफ निकल गए, बी के पास पहुंच गए। अब बी से हम भी फिर से एंट्री कर सकते हैं, हमारा क्या गेट ओपन ही है, वन वे है, और हम सी पे पहुंच गए। ओके, हमारी क्या हो गई, एंट्री सी पे हो गई। लेकिन यहाँ पे एक बात बस आपको देखने वाली ये होगी कि यहाँ पे कौन कौन से गेट लगे हुए हैं। यहाँ पे एक तो लगा हुआ है ग्रेटर का और एक क्या लगा हुआ है ग्रेटर देन इक्वल टू। तो बस ग्रेटर के केस में आपको क्या देखना होगा कि ग्रेटर आपका ये कॉमन होना चाहिए दोनों में, उससे ज्यादा है तो कोई चिंता वाली बात नहीं है, बस आपको कॉमन दिखना चाहिए कि ग्रेटर ही है। तो ये स्टेटमेंट आपका कंक्लूजन क्या हो गया, ट्रू। अब क्या कह रहे हैं, A is greater than equal to C. तो जैसे हमने ऊपर देखा कि हम ए से बी में चले गए और बी से सी में चले गए, ये तो हमारा सही हो गया, हम सी तक पहुंच तो जा रहे हैं, लेकिन हमने कौन कौन से गेट लिए हुए हैं यहाँ पे, एक तो हमारा ग्रेटर का है और क्या है ग्रेटर देन इक्वल का है। तो इतनी बात तो सही हो जाएगी कि ए से हम सी तक जा सकते हैं, लेकिन जब भी आपका ग्रेटर देन इक्वल रहे या लेस देन इक्वल रहे तो दोनों केस में आपको क्या होना चाहिए कि आपके जितने भी बीच में गेट पड़ेंगे सारे के सारे यही वाले गेट आपके पड़ने चाहिए जो आपको यहाँ दिख रहे हैं, वरना क्या हो जाएगा आपका कंक्लूजन रॉन्ग हो जाएगा। मतलब क्या कि यहाँ ग्रेटर देन इक्वल है तो यहाँ भी बीच में क्या होना चाहिए था, ग्रेटर देन इक्वल, जो कि यहाँ पे है नहीं, तो ये क्या हो जाएगा, गलत। अब चलिए थर्ड वाला कंक्लूजन हम चेक करते हैं, क्या कह रहा है, A is greater than D, मतलब हम ए से डी तक पहुंच सकते हैं और दरवाजा हमारा कौन सा होगा, ग्रेटर का। देखते हैं ए से सी तक तो हम पहुंच ही गए थे। ओके, अब आगे हम चेक करें अगर सी से, तो जैसे ही हम सी से आगे बढ़ेंगे हमको क्या मिल गया, क्लोज डोर। ओके, ये डोर क्या हो गया, क्लोज। क्यों? क्योंकि ये वन साइडेड ओपन ही है, ये ओपन इधर से होगा इधर से नहीं, तो हम डी तक नहीं पहुंच सकते हैं, इसलिए क्या हो गया, गलत। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्या लिखा है, C is less than F. अब देखिए यहाँ पे एक कॉमन सी गलती क्या हो सकती है, आप देखेंगे सी यहाँ पे लिखा है, एफ यहाँ पे लिखा है, तो आपने देखा क्या कि सी से आप आगे बढ़ेंगे तो आपका डोर क्लोज हो गया और आप इसे क्या कर देंगे, गलत मार्क कर देंगे, क्योंकि आप एफ तक पहुंच नहीं सकते हैं। लेकिन यहाँ पे बस ये छोटी सी गलती है, जरूरी नहीं कि आपसे हो ही, लेकिन हो भी सकती है, इसकी भी संभावनाएं हैं। तो अगर आप ऐसे सोचेंगे तो जरूर गलती होगी। मैंने आपको क्या बताया है कि ये, ये जो डोर है इसका मुंह जिधर से ओपन है, ओके, तो ये उधर से ही आगे आपको देखना है कि मुंह किधर से ओपन है, एफ की तरफ से, तो आपको एफ की तरफ से ही चलना होगा और देखेंगे हम सी तक पहुंच सकते हैं कि नहीं, उल्टा नहीं जाना है। ओके, तो हम देखते हैं एफ से ई तक आ सकते हैं, बिल्कुल आ सकते हैं, देखिए ओपन है, यहाँ पे आ गए, और ये क्या हो गया, इक्वल, मतलब दरवाजा ही नहीं है तो डी तक तो आराम से पहुंच सकते हैं। ओके, अब डी से सी तक आ सकते हैं कि नहीं, तो देखिए हमको ओपन डोर मिला तो डी से सी तक तो हम पहुंच गए।
अब ग्रेटर देन का केस है तो ग्रेटर देन में क्या आपको हम कहते हैं कि आपका जो सारे जो दरवाजे हैं वो कम से कम ग्रेटर देन होने चाहिए। तो यहाँ भी देखिए ग्रेटर देन है और यहाँ भी ग्रेटर देन है और यहाँ पे कोई दरवाजा तो है नहीं, या कह लीजिए इक्वल है, तो ये हमारा हर केस में क्या होगा, ट्रू ही होता है। तो इसलिए हमारा ये कंक्लूजन भी क्या हो गया, ट्रू। आई होप आपको अभी ये सारी बातें समझ में आई होंगी। तो अगर ये सारी चीजें समझ में आ गई हैं तो चलिए मैं आपको क्वेश्चंस पे ले चलता हूं और देखते हैं हम कैसे उन्हें सॉल्व करेंगे। अब देखिए आपके सामने एक स्टेटमेंट लिखा हुआ है और उसके बाद उसके दो कंक्लूजन्स लिखे हुए हैं। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको स्टेटमेंट में कुछ नहीं करना, आप कंक्लूजन से ही स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन करना। तो देखिए पहला कंक्लूजन क्या लिखा हुआ है, n is greater than r, मतलब कह रहा है कि क्या आप n से r तक पहुंच सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं स्टेटमेंट में पहुंच सकते हैं कि नहीं। तो हम n से चलना स्टार्ट करते हैं। देखिए ओपन डोर मिला, O तक पहुंच गए, O से भी ओपन डोर मिला, P तक पहुंच गए, कोई दरवाजा है नहीं तो Q तक आसानी से पहुंच गए। और फिर यहाँ पे कहाँ पे आ गए, ओपन डोर मिला, R तक इजिली हम पहुंच गए। तो देखा आपने, हम R तक इजिली पहुंच गए। और जब भी ग्रेटर का रहेगा तो हमको क्या चेक करना है, बस क्या दरवाजे आपके ग्रेटर तो होने ही चाहिए कम से कम, उससे ज्यादा हो तो कोई टेंशन वाली बात नहीं। ग्रेटर देन इक्वल टू है, यहाँ भी ग्रेटर देन इक्वल टू है और यहाँ भी क्या है, इक्वल है, और ये क्या है आपका ग्रेटर देन। अच्छा, एक केस इसमें ये हो सकता है कि अगर मैंने क्या कहा है, कम से कम एक आपका ग्रेटर देन तो होना चाहिए, कि अगर यहां भी क्या होता ग्रेटर देन इक्वल टू, तो उस केस में क्या ये ट्रू होता। अभी अगर यहाँ पे ग्रेटर देन इक्वल टू यहाँ दो जगह है और यहाँ पे केवल क्या है ग्रेटर, तो ग्रेटर देन है यहाँ पे, तो इस केस में तो ये ट्रू हो रहा है, चलिए जी सही है। लेकिन अगर यहाँ भी क्या होता ग्रेटर देन इक्वल टू, तो क्या ये ट्रू होता? तो जी नहीं, फिर ये क्या हो जाता, गलत हो जाता, क्योंकि इसमें हमारा सारे के सारे कौन से डोर्स हैं, सारे के सारे डोर्स हमारे ग्रेटर देन इक्वल टू हैं और यहाँ पे केवल बात की जा रही है n is greater than r, तो ग्रेटर देन आर तो है ही, साथ साथ में वो क्या है, इक्वल भी है। ओके, आई होप आपको ये बात समझ में आई होगी। समझ में आई बात तो चलिए हम आगे देखते हैं, दूसरे कंक्लूजन पे आते हैं। देखिए दूसरा कंक्लूजन क्या कह रहा है, आर इक्वल्स एन, कि आर क्या है, एन के बराबर है। तो देखिए अब यहाँ पे तो कोई दरवाजा ऐसा दिया नहीं है कि जिधर से आप चलना स्टार्ट कर सकते हैं। तो जब यहाँ पे कोई दरवाजा नहीं है तो चाहे आप आर से चलिए चाहे एन से चलिए, कहीं से भी चलिए, आंसर आपका सेम ही आएगा। तो यहाँ से अगर आप देखिए, मैं आर से अगर चलना स्टार्ट करूं तो जैसे ही मैं आर से आगे बढ़ता हूं क्लोज डोर मिल गया। जब यहाँ पे मुझे क्लोज डोर मिल गया तो आगे मैं एन तक पहुंच सकता हूं, नहीं पहुंच सकता हूं, तो यहीं से क्या हो जाता है, ये गलत। ओके, नहीं तो अगर मैं एन से भी चलता हूं, स्टार्ट करता हूं, तो ये मुझे क्या मिला, ओ मिला, ओ तक पहुंच गया, ग्रेटर देन इक्वल टू, फिर से पी तक पहुंच गया, P से Q तक पहुंचा और Q से कहां पे पहुंच गया, R पे। अब इक्वल साइन है तो आपके सब जगह क्या होना चाहिए था, इक्वल ही होना चाहिए था, लेकिन आप देख रहे हैं क्या कि यहाँ पे आपको ग्रेटर देन का साइन भी मिल जाता है, इसलिए क्या हो गया, ये गलत हो गया। तो दो दो रीजन मैंने बता दिए इसके गलत होने के। I hope आपको ये समझ में आया होगा। चलिए देखते हैं दूसरा स्टेटमेंट हमारा क्या कह रहा है। अब देखिए इस स्टेटमेंट में क्या दिया गया है, दो पार्ट में दिया गया स्टेटमेंट, यहाँ से यहाँ तक एक पार्ट है और ये आपका दूसरा पार्ट है। तो इसमें डरने वाली कोई बात नहीं है, बस अपना लॉजिक याद रखिएगा। कंफ्यूजन देखते हैं, B ग्रेटर देन Z, मतलब क्या B से Z तक आप पहुंच सकते हैं इस दरवाजे का यूज करके। तो देख लेते हैं हम हम B से चलना स्टार्ट करते हैं तो B हमारा यहाँ पे है, तो B से चलना हम स्टार्ट करें तो B से हम W तक पहुंच गए, जी हाँ पहुंच गए W तक। अब W से आगे कहाँ पे जाएंगे, अब W यहाँ पे है, अब W से आगे हम जैसे ही बढ़ेंगे देखिए हमको क्या मिल गया, क्लोज डोर। क्लोज डोर मिल गया तो हम Z तक तो पहुंच ही नहीं सकते, यहीं पे हमारा क्या हो गया, डोर खत्म हो गया, तो ये क्या हो गया, गलत। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्या, W is less than A। अब हमको किधर से चेक करना होगा, A की तरफ से हम चेक करेंगे क्या W तक पहुंच सकते हैं। तो A से चेक करना स्टार्ट करते हैं, जैसे ही देखिए A से जैसे आगे बढ़े इधर भी हमको क्या मिल गया, क्लोज डोर। तो जब क्लोज डोर यहां भी मिल गया हमको तो हम इसमें भी आगे नहीं बढ़ सकते, ये भी क्या हो गया हमारा रॉन्ग। तो हमारे दोनों कंक्लूजन्स क्या हो गए, गलत। ओके, I hope आपको समझ में आया होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। देखिए क्या कह रहा है आपका, यहाँ भी स्टेटमेंट दो तरीके से हैं या दो कह लीजिए स्टेटमेंट्स हैं, और कंक्लूजन से हम स्टार्ट करते हैं। V is greater than equal to U, मतलब हम V से U तक पहुंच सकते हैं और कौन सा गेट यूज करके, ग्रेटर देन इक्वल का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम V से चलना। तो देखिए हम स्टार्ट कहाँ से कर रहे हैं अपना चलना, V से स्टार्ट कर रहे हैं। तो हम जैसे ही देखिए यहाँ V से आगे बढ़ते हैं, जैसे ही हम V से आगे बढ़े, आगे बढ़ते ही हमको क्या मिल गया, क्लोज डोर मिल गया। तो क्लोज डोर मिलते ही हम आगे तो जा ही नहीं सकते अब, तो ये क्या हो गया, गलत। अब आप इसको बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स मत बनाइएगा कि स्टेटमेंट जो लिखे हुए हैं उनको फिर से आप रीअरेंज करके पूरे एक लाइन में लिखिएगा स्टेटमेंट, फिर आगे बढ़िएगा। मैं आपको सारी चीजें एक एक पार्ट में बताऊंगा कैसे आपको कब क्या करना है। ओके, या ये पहला ही पार्ट है जिससे आपका कॉन्सेप्ट थोड़ा क्लियर हो सके कि आगे आने वाले पार्टों में क्या होने वाला है। मैं इसमें सारे पार्ट्स आपको डिस्कस करूंगा। आइदर आर केसेस क्या होते हैं, कोडेड इनइक्वलिटीज क्या होती हैं, मिसिंग आपके जो कई बार ऐसे होता है कि सिंबल मिसिंग होता है, वो सारे पार्ट में डिस्कस कर दूंगा, जिससे आपको फिर भविष्य में कभी भी इनइक्वलिटीज में कोई दिक्कत नहीं आएगी। चलिए देखते हैं दूसरा हमारा कंक्लूजन क्या है, V is less than R। अब देखिए R की तरफ से हमको स्टार्ट करना है चलना और देखेंगे हम V तक पहुंच सकते हैं। गेट कौन सा यूज करेंगे, ग्रेटर देन का।
तो चलिए देखते हैं, आर से हम चलना स्टार्ट करते हैं। आर हमारा यहाँ पे लिखा हुआ है, तो आर से हम एस पे जा सकते हैं, बिल्कुल जा सकते हैं, गेट हमारा ओपन है, एस पे पहुंच गए। एस से हम टी पे जा सकते हैं, तो बिल्कुल जा सकते हैं, टी पे पहुंच गए। अब टी से आगे यू पे नहीं जाना है हमको, क्या कहाँ जाना है, वी पे। तो टी से देखिए, टी से हम आगे बढ़ सकते हैं, बिल्कुल बढ़ सकते हैं, गेट ओपन है और हम वी पे पहुंच गए। फिर क्या आपको चेक करना है कि क्या किसी एक में भी आपका ये वाला गेट यूज हुआ है क्या। तो देखिए यहाँ पर भी ग्रेटर देन का गेट यूज हुआ है और यहाँ भी ग्रेटर देन का यूज हुआ है, यहाँ पे ग्रेटर देन इक्वल का यूज हुआ है, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। कम से कम एक जगह तो ग्रेटर देन आना ही चाहिए, बाकी जगह अगर ग्रेटर देन इक्वल टू आता है या इक्वल्स आता है तो हमारा काम चल जाएगा। तो ये क्या हो गया, ट्रू। तो इसमें कौन सा कंक्लूजन आपका ट्रू है, सेकेंड वाला। अब देखिए इसमें हमारा स्टेटमेंट एक ही है, कंक्लूजन उसके तीन दिए हुए हैं। तो चलिए देखते हैं कौन सा ट्रू होता है, कौन सा फॉल्स होता है। करना वैसे ही है, टी से एन तक जाना है, ग्रेटर देन का गेट लेके देखिए पहुंच जाते हैं कि नहीं हम। तो हम टी से आर पे पहुंच सकते हैं, बीच में इक्वल है तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। आर से यू पर भी पहुंच सकते हैं, हमारा गेट क्या है, ओपन है। यू से हम एन पे पहुंच सकते हैं, बिल्कुल गेट हमारा क्या है, ओपन है। तो देखिए हम टी से लेके एन तक आसानी से पहुंच गए और हमको बस देख लेना है कि कम से कम एक जगह तो ये गेट हमको मिल गया हो, तो यहाँ पे हमको ये वाला गेट मिल गया है। तो एक कंक्लूजन क्या हो गया, ट्रू। नेक्स्ट देखते हैं क्या, R is greater than E, मतलब आर से ई तक पहुंच सकते हैं। चलिए देख लेते हैं। तो आर यहाँ पे है और ई आपका इधर है, तो डायरेक्शन हमारी किधर होगी, इधर होगी मूव करने की। तो आर से टी पे पहुंच गए, कोई गेट नहीं है। आर से हम टी पे आसानी से पहुंच गए। टी से वी पे जा सकते हैं, बिल्कुल जा सकते हैं, गेट ओपन है, वी पे पहुंच गए। अब वी से आगे बढ़ सकते हैं, बिल्कुल बढ़ सकते हैं, गेट हमारा ओपन है, ई तक हम आसानी से पहुंच गए। फिर आपको यहाँ पे साइन कौन सा यूज हुआ है, ग्रेटर देन इक्वल टू। इसका मतलब क्या, हर जगह यही साइन होना चाहिए तभी ये ट्रू हो सकता है। तो चलते हैं, देखते हैं बीच में हमको क्या मिल गया यहाँ पे, इक्वल्स। मैंने आपको बताया इक्वल हमारा बहुत ही अच्छा गेट है, या कह लीजिए जहां पे गेट ही नहीं है वहां पे कुछ चेक ही नहीं करना है, ये कहीं भी होगा आपका ट्रू हो जाएगा। तो इसे इग्नोर करिए। यहाँ पे देखिए ग्रेटर देन इक्वल टू है, यहाँ भी ग्रेटर देन इक्वल टू है, इट मीन्स ये क्या होगा, ट्रू होगा। ओके, चलिए देखते हैं थर्ड क्या दिया हुआ है, m is less than और इक्वल टू टी। तो आपको कोई भी लेस देन ग्रेटर देन वैसे तो याद करने की जरूरत ही नहीं है, बस देख लीजिए किधर से मुंह ओपन है, इधर से है, मतलब आपको टी से स्टार्ट करना है, एम पे पहुंचना है। अब यहाँ पे बहुत ज्यादा मेसी हो गया है, मैं इसे थोड़ा क्लियर कर देता हूं। टी से आपको एम तक जाना है, तो टी आपका कहाँ पे है, यहाँ पे है।
तो आर तक तो आसानी से पहुंच सकते हैं, इक्वल का साइन है। अब आर से आगे यू तक जा सकते हैं, बिल्कुल जा सकते हैं, ओपन है। यू से एन तक भी जा सकते हैं और एन से एम तक भी जा सकते हैं। लेकिन जब भी आप चेक करेंगे तो जब भी ये ग्रेटर देन इक्वल्स या लेस देन इक्वल्स का साइन होगा, मतलब ये वाले साइन या ये वाले साइन, तो चेक करते ही आपको बस पूरा यहां तक जाने की जरूरत भी नहीं है। बीच से ही आप चेक कर लीजिएगा कि टी से लेके एम तक क्या सारे साइन यही हैं। देख लीजिए टी से लेके एम तक क्या सारे साइन यही हैं, तो आपको यहीं पे मिल जाएगा कि ये दो साइन तो डिफरेंट है, तो आगे चेक करने की जरूरत ही नहीं है। हमको जब भी ग्रेटर देन इक्वल या लेस देन इक्वल चाहिए होगा तो हमको हर जगह केवल यही वाले साइन चाहिए होंगे। अगर इससे के अलावा कोई और साइन मिलता है जैसे ग्रेटर देन या लेस देन का, इन्हीं दोनों को, इक्वल को तो आपको इग्नोर ही करना है, इक्वल को छोड़ के ही रखिए, वो सारे केस में ट्रू होगा। तो इन दोनों में कोई साइन आता है तो उसे आप चेक करेंगे, जैसे ही इन दोनों में से कोई भी साइन आ गया तो आप वहीं से उसे क्या कर देंगे, रॉन्ग कर देंगे, आगे चेक करने की जरूरत ही नहीं है। यहाँ पे हम एम तक पहुंच सकते हैं तो ठीक है, लेकिन यहाँ पे देखिए गेट कौन सा यूज किया है हमने, ग्रेटर देन का यूज किया हुआ है। तो इस गेट को यूज कर रहे हैं, जबकि हमको यूज क्या करना था, ये वाला गेट जिसमें इक्वल भी साथ में हो। यहाँ पे इक्वल साथ नहीं था तो हमने क्या किया, इसे रॉन्ग कर दिया। तो ये थे कुछ एग्जाम्पल्स Inequalitiy का बेसिक पार्ट है, ये कॉन्सेप्ट पार्ट है। अगर आपको यहां से आइडिया मिल गया होगा कि हम आगे कैसे सॉल्व करेंगे, ऐसा नहीं है कि ये छोटे-छोटे जो एग्जाम्पल्स मैंने दिए हैं बस यहीं पे लागू होगा, ये हर जगह आपके लागू होंगे। और इसके बाद जो मैं आपको पार्ट लेके आऊंगा उसमें कुछ मिसिंग वैल्यूज के पार्ट होंगे या मिसिंग साइंस कह लूं मैं, उनके पार्ट होंगे। तो वो सारे क्वेश्चंस भी हम डिस्कस करके देखेंगे। और उसके बाद हम क्या देखेंगे, आइदर आर केसेस कैसे इसमें अप्लाई करते हैं, क्या-क्या इसके रूल्स होते हैं वो देखेंगे। उसके बाद हम देखेंगे Coaded inequalities को कैसे हम सॉल्व करते हैं। तो ये सारे पार्ट्स आपको मिलेंगे। तो ये पार्ट आपको मिलेंगे कैसे, जब पहले आप मुझे बताएंगे कि आपको ये पार्ट कैसा लगा। कमेंट करके मुझे जरूर बताइए कि ये पार्ट आपको कैसा लगा, समझ में आया कि नहीं आया, नहीं आया तो क्या नहीं आया ये भी मुझे बताएंगे। और फिर से मैं एक बार कह दूं कि जो लोग इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मैं आपके लिए रोज कम से कम पांच नंबर की वीडियोस बनाता हूं जिससे आपको पांच नंबर एग्जाम में मिल सकें। और मेरी कोशिश रहती है कि आप सबको मैं अच्छे से समझा सकूं हर एक पार्ट और आसानी के साथ समझा सकूं, जिससे आपको भी करना आसान हो और आपके डर जो हैं सारे चैप्टर्स के वो निकल जाएं। और जिन लोगों ने अभी तक Facebook Group ज्वाइन नहीं किया है वो Facebook Group ज्वाइन कर सकते हैं। उसका फायदा क्या होगा कि आप जो भी क्वेश्चंस पूछना चाहते हैं किसी भी टॉपिक से वो सारे के सारे उसमें पूछ सकते हैं।
क्योंकि आप यहाँ कमेंट में लिखते हैं क्वेश्चंस या व्हाट्सएप पे लिखते हैं क्वेश्चंस, तो वहाँ से क्वेश्चंस को ले पाना और उनको आंसर कर पाना थोड़ा सा मुश्किल होता है। आप समझ सकते हैं इस बात को। आप फेसबुक पे अगर डाल देते हैं तो वहाँ पे वो परमानेंट बना रहता है। साथ ही साथ होता क्या है कि उसको आंसर करने वाले हमारे जो ग्रुप मेंबर्स हैं, जिनकी संख्या अभी 800 के पार है, वो होते हैं। तो समझ लीजिए एक क्वेश्चन को आंसर करने के लिए आपके पास 800 लोग होते हैं, तो 800 लोगों में से आपको आंसर तुरंत ही मिलने लगेंगे। जैसे आपने क्वेश्चन पोस्ट किया है उसके 1 से 2 मिनट के बाद आपको आंसर्स विथ एक्सप्लेनेशंस मिलने लगते हैं। ओके, तो आई होप आपको ये पार्ट समझ में आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो अपने दोस्तों के साथ भी इसे शेयर करिए, लाइक और कमेंट करिए। मिलेंगे नेक्स्ट पार्ट में। नेक्स्ट पार्ट में हम देखेंगे Coaded inquality का पार्ट 2, जिसमें हम कुछ टफ एग्जांपल्स को लेंगे और उन्हें सॉल्व करके देखेंगे कैसे उन्हें हम इजीली सॉल्व कर सकते हैं, मेंटली भी हम इसे सॉल्व कर सकते हैं। तो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। Have a nice day, bye.